आजकल YouTube पर शॉर्ट्स बहुत बनाने का चलन हो गया है क्योंकि भैया वायरल इतने होते हैं, व्यूज काफी मिलते हैं, हालांकि कुछ खास कमाई नहीं होती, लेकिन भैया सब्सक्राइबर बढ़ते हैं तेजी से और व्यूज मिलते हैं काफी बढ़िया, तो भैया क्रिएटर का मोटिवेशन बढ़ता है। लेकिन बात यह है कि भैया शॉर्ट्स तो हम एक मिनट तक का बना सकते हैं, लेकिन अगर आप 45 सेकंड का शॉर्ट बनाते हैं तो भैया बहुत व्यूज आते हैं, एक मिनट के शॉर्ट्स पे व्यूज कम आते हैं। ऐसा क्यों होता है? किनको एक मिनट का शॉर्ट बनाना चाहिए, किनको 40 से 45 सेकंड का शॉर्ट बनाना चाहिए, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि भैया सीक्रेट बताने वाला हूं आज। तो देखिए सबसे बड़ी बात है कि शॉर्ट्स एक्चुअल में व्यूज लाते कहां से हैं। तो शॉर्ट्स का एक सीधा सा फंडा है कि भैया 85 टू 90% जो आपको व्यूज मिलेंगे शॉर्ट पे वो मिलेंगे स्वाइप अप फीड से, और 10 टू 15% जो व्यूज मिलेंगे वो मिलेंगे सजेस्टेड से। कई बार आपने देखा ना ब्राउज फीचर पे भी शॉर्ट्स आपको दिखाता है, वहां पे आप थंबनेल देख के क्लिक करके शॉर्ट्स देख लेते हैं। या कई बार कोई टॉपिक हम सर्च करते हैं जैसे how to upload video on YouTube, उसका भी शॉर्ट्स आपको जो है होम पेज पे दिखा देता है, उस पर भी आप क्लिक करके देख लेते हैं। लेकिन जो मेजोरिटी में व्यूज आता है 85 टू 90% जो व्यूज आता है वो आता है स्वाइप अप फीड से, यानी स्वाइप अप फीड से ही ज्यादा व्यूज शॉर्ट्स पर आते हैं। अब यहां पे बात करते हैं कि भैया लोग देखते कैसे, तो हम ऐसे कर करके देखते रहते हैं। अब क्या है कि यहां पे मेन बात यह है कि यहां पे बस आपको एक बार स्वाइप करना है और भाई साहब आपका शॉर्ट चेंज हो जाएगा। तो एज ए यूजर आपको जो अपना शॉर्ट्स है उस पे यूजर को रोकना है। अब रोकेंगे जितने टाइम वो आपका एवीडी होगा, एवरेज व्यू ड्यूरेशन। अब अगर मान लो आपने एक मिनट का कोई शॉर्ट्स बनाया और उसको लोगों ने देखा, सपोज एक मिनट का 50 सेकंड तक देखा, तो आपका भाई साहब ऑडियंस रिटेंशन तो काफी बढ़िया हो गया। लेकिन अगर मान लीजिए 30 सेकंड ही देखा और बहुत सारे लोगों ने भले ही देखा लेकिन देखा 30 सेकंड ही और आपका शॉर्ट्स था एक मिनट का, तो आपका एवरेज व्यू ड्यूरेशन काफी कम हो गया। तो अगर आप एक मिनट का शॉर्ट्स बना रहे हैं तो आप अपने एनालिटिक में जाके चेक करें कि आपके शॉर्ट्स का एवीडी कितना आ रहा है, ऑडियंस रिटेंशन आ कितना रहा है। अगर आपको लगता है कि आपके शॉर्ट्स तो बढ़िया है लेकिन आप बना रहे हैं 55 सेकंड टू एक मिनट का आप बना रहे हैं, लेकिन लोग आपका 30, 32 या 35, 40 सेकंड ही देख रहे हैं, तो आपको अब शॉर्ट्स 40-45 सेकंड का ही बनाना है। क्योंकि आप सोचिए कि अगर आप एक मिनट का ही शॉर्ट्स बनाते रहेंगे और लोग आपको देख रहे हैं 35 से 40 सेकंड तक का ही, तो एवरेज व्यू ड्यूरेशन घट रहा है। इसका मतलब जो आपका शॉर्ट्स है उसको स्वाइप अप फीड में बहुत ज्यादा यूट्यूब की तरफ से रिकमेंड नहीं किया जाएगा और उस पर व्यूज नहीं आएगा। तो आप अपना एनालिटिक चेक करें, आपको लगता है कि यार 35-40 सेकंड ही हमारा देख रहे हैं लोग, तो शॉर्ट्स की लेंथ कम कर दें, 40 से 45 सेकंड का ही शॉर्ट्स बनाएं, तो उससे एवीडी आपका काफी ज्यादा बढ़ जाएगा। और जब एवीडी आपका बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली जो शॉर्ट्स है वो स्वाइप अप फीड में ज्यादा सर्कुलेट करेगा एल्गोरिदम और आपको ज्यादा व्यूज मिलेंगे। क्योंकि शॉर्ट्स सिस्टम एक ही है कि दो तरीके से चलता है, एक आपको कितना एवीडी आ रहा है, दूसरा आपका लाइक रेशो क्या है।
बस ये चीज देखता है एल्गोरिदम और आपके शॉर्ट को स्वाइप अप फीड में सर्कुलेट करता रहता है, करता रहता है और इस तरीके से शॉर्ट्स वायरल हो जाते हैं। तो अगर आपके भी शॉर्ट्स में एवीडी की प्रॉब्लम है तो अपने शॉर्ट्स की जो लेंथ है वो कम कर दीजिए, आपको डेफिनेटली फायदा होगा। आप 15-20 दिन ये करके देखिए, लेकिन उससे पहले अपना एनालिटिक चेक कर लेना। कमेंट सेक्शन में लिख के बताना आप कितने सेकंड का शॉर्ट अब तक बना रहे थे और आपका एवरेज व्यू ड्यूरेशन एनालिटिक में कितना आ रहा था। अगर सलाह पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलता हूं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।